नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे होंगे। हम लोग भी बहुत अच्छे हैं। स्वागत करती हूँ अपने सारे दोस्तों का आपके अपने ही चैनल me Saheli पर। तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ भोग प्रसाद वाले बतासे घर में कैसे बनाएं उसकी बहुत ही आसान रेसिपी। तो फ्रेंड्स, नवरात्रि का शुरुआत हो चुका है, अब तरह तरह के प्रसाद से माँ को भोग लगाया जाएगा। तो इसमें एक प्रसाद आता है बतासा, मीठा बतासा। तो घर में ही आप बना के झटपट से और बतासे का भोग लगा सकते हैं। और रोज़ के पूजे के लिए भी आप चाहें तो बतासा बना के घर में रख सकते हैं, बहुत ही सस्ते में और बहुत ही आसानी से, एकदम शुद्धता के साथ। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर ली हूँ एक कटोरी चीनी और इतना से ही बतासा बनाऊंगी। जैसे आप बतासा बनाना चाहते हैं तो एक बार में बहुत ज़्यादा चीनी का मत बनाएं। यदि दो चार आदमी हैं झटपट से बना लेंगे तो आप बना सकते हैं, क्योंकि ये बहुत जल्दी जमने लगता है। वीडियो पूरा देखिएगा, आधा अधूरा वीडियो देख के आप बतासा बनाने का कोशिश मत कीजिएगा, नहीं तो एकदम नहीं बनने वाला है। तो फ्रेंड, जितना हमारा चीनी था उतना का आधा, चीनी का आधा इसमें डाल दी हूँ पानी, क्योंकि चीनी को भी अच्छे से थोड़ा पकाना होता है तो पानी आधा ज़रूर डालिएगा। और चीनी को लगातार चलाते हुए अच्छे से मेल्ट करना है। वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिएगा। फ्रेंड्स, चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। नोटिफिकेशन बेल जो छोटा सा घंटी होता है उसे भी एक बार ज़रूर दबाइएगा, तब आपको हर वीडियो का नोटिफिकेशन जाएगा और आप हमारे वीडियो को देख पाएंगे। हर रोज़ दो वीडियो अपलोड करती हूँ, एक वीडियो दिन में ग्यारह से बारह के बीच में जाता है हर रोज़, और एक वीडियो शाम में छः से सात के बीच में जाता है। तो आप हमारे दोनों वीडियो को ज़रूर देखा करें और ज़्यादा से ज़्यादा रेसिपी का बना के आप घर में बहुत ही आसानी से और रखा करें। फ्रेंड्स, हमारे रेसिपी में ना ही कोई ज़्यादा तामझाम होता है, ना ही बहुत ज़्यादा खर्च वाला रेसिपी होता है। एकदम सिंपल साधारण रेसिपी बना के डालती हूँ, जो कोई हर कोई फ्रेंड्स अपने घर में बना सकते हैं बहुत ही आसानी से, बहुत ही कम सामान में, जिसमें कि बहुत सारे पापड़ की रेसिपी है, बड़ी की रेसिपी है, फ्राइम्स की रेसिपी है, चिप्स की रेसिपी है। तो आप ज़रूर देखिए और आपको जो अच्छा लगे आप बना के ज़रूर रखिए। तो देखिए फ्रेंड्स, अब जैसे जैसे चीनी हमारा घुल रहा है, चीनी के ऊपर देखिए कितना गंदगी सा लग रहा है। चीनी का जो मैल होता है वो फेन फेन बन के ऊपर आ चुका है, तो इसे हमें साफ़ करना है। चीनी को घोल को अच्छे से साफ़ करके बतासा बनाइएगा तो एकदम सफ़ेद सफ़ेद सा दूध के जैसा बतासा बनेगा। देखिए फ्रेंड्स, है ना ये गंदगी। तो इसमें डाल देती हूँ दो चम्मच के करीब दूध।
दूध से चीनी का जो घोल है, चाशनी, वो बहुत अच्छे से साफ़ हो जाता है। तो फ्रेंड्स, दो चम्मच इसमें दूध डाल देती हूँ। दूध डालते ही इसका जो फेन है, इसका जो गंदगी है, एकदम ऊपर आ जाएगा और चीनी एकदम क्लीन हो जाएगा। इसका जो चाशनी है एकदम क्लीन हो जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, कुछ इस तरीके से आप देख पा रहे होंगे। जिन्हें आता है बतासा बनाना, उनके लिए तो बहुत ही साधारण और सिंपल रेसिपी है, वो तो शायद देखे भी ना, लेकिन जिन्हें नहीं आता है उनके लिए बहुत ही अच्छा रेसिपी है, क्योंकि पूजा तो हम लोगों के घर में हर रोज़ होता ही होता है, तो क्यों ना बतासा घर में ही बना के तैयार किया जाए। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से आप कोई चम्मच ले लें और चम्मच के सहारे से ऊपर से जो इसका फेन आ गया है, चीनी का जो गंदगी एक साइड हो रहा है, आप देख पा रहे हैं, इसे सारे को निकाल लेना है कुछ इस तरीके से। देखिए सारे फेन को निकाल लीजिए और चीनी एकदम साफ सुथरा आपको मिल जाएगा। बतासा बहुत तरह से बनाया जाता है, कलरफुल भी बनाया जाता है और सफ़ेद सफ़ेद भी बनाया जाता है, तो आप अपने पसंद से बना सकते हैं। आपकी मर्जी, रेसिपी आपकी है तो आपकी मर्जी, इसे आप सफ़ेद बनाना चाहें या कलरफुल बनाना चाहें। तो देखिए फ्रेंड्स, ये चीनी का गंदगी जो है निकल गया है। अब चीनी का चाशनी हमारा एकदम पूरा अच्छे से साफ़ सुथरा आपको दिख रहा होगा। तो देखिए अभी इसे और पकाना है। जब चीनी पक जाएगा और जो पैन है, पैन के चारों तरफ आपको लगेगा कि सूखा सूखा सा चाशनी सूखने लगा है। जैसे अभी देखिए गीला गीला सा है किनारे में, और जब ये चाशनी बन जाएगा बतासा बनने के लिए, तो बगल बगल में जो है किनारे किनारे में वो चाशनी आपको सूखा सूखा सा लगने लगेगा, लगेगा जैसे किनारे वाला चीनी जो है वो जम चुका है, सूख चुका है। तो आप समझ लीजिएगा कि ये जो है चीनी का चाशनी वो बतासा बनने के लिए एकदम परफेक्ट तैयार है। आपको ऐसे समझ में ना आए तो आप दो चार ड्रॉप किसी प्लेट पे डाल के देखिएगा फ्रेंड्स। यदि प्लेट पे डालते ही वो इधर उधर ना जाए, एकदम एक ही जगह जमा सा रहे, तो आप समझिएगा कि ये चीनी का जो चाशनी है बतासा बनने के लिए तैयार है। यदि ये कच्चा रह जाएगा तो भी आपका बतासा सेट नहीं होगा, और यदि ज़्यादा पका लेंगे तो दो चार ही बतासा बनाएंगे और सारा चीनी जम जाएगा। तो ध्यान से वीडियो को देखिए, और वीडियो अच्छा लगा होगा, लाइक नहीं किए हैं तो झटपट से लाइक भी कीजिए फ्रेंड्स, अच्छा लगता है, आपके लाइक से हमें खुशियाँ मिलती है। और बनाई गई रेसिपी हमारी अच्छी लगी होगी और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। तो देखिए फ्रेंड्स, अब हमारा चीनी जो है एकदम पूरा क्लियर हो गया है, और देखिए इसके किनारे किनारे से आपको लग रहा होगा पैन में जैसे कि चीनी सूखते जा रहा है। और देखिए थोड़ा सा दो चार ड्रॉप डाली हूँ प्लेट में, तो देखिए फ्रेंड्स, देखिए इसके किनारे में लग रहा है ना चीनी जैसे सूख रहा है। देखिए तो अभी क्या करना है, अभी के टाइम में ये बन चुका है, हमारा चाशनी जो है तैयार हो चुका है बतासा के लिए। इसमें डाल रही हूँ बेकिंग सोडा। थोड़ा सा बेकिंग सोडा डालने से इसमें क्या होता है, बहुत ज़्यादा झाग बनता है। देखिए कुछ इस तरीके का बहुत ही ज़्यादा ये झाग बना देगा। अभी गैस को बंद कर दी हूँ और बेकिंग सोडा डाल के अच्छे से मिक्स करना और झटपट से इसका बतासा बनाना है, कुछ इंतज़ार नहीं करना है। और झाग के वजह से ये बतासा जो एकदम खोखला खोखला और फुला फुला सा बनता है, जैसे कि मार्केट में मिलता है। बहुत को इसमें मैदा भी ऐड कर देते हैं, लेकिन मैं मैदा नहीं डाली हूँ। अब यहाँ पर ले ली हूँ फ्रिज वाला मैट, जो सिलिकॉन का था हमारे पास। आप इसे सूती कपड़ा के ऊपर भी बना सकते हैं, बहुत अच्छा से ये बतासा निकल जाता है, लेकिन झटपट से बनाइए, नहीं तो ये बहुत जल्दी सूख जाता है। थोड़ा सा इसमें डाल देती हूँ येलो फूड कलर और थोड़ा सा पीला बतासा भी बना लेती हूँ साथ में। तो देखिए फ्रेंड, थोड़ा सा डाल दी हूँ इसी में। जो भी करना है आपको झटपट से करना है। देखिए पैन में चीनी सूखना शुरू हो चुका है, तो कुछ इस तरीके से बस एक ही जगह डालिए और खुद ब खुद शेप ले लेगा। और आपके पास ऐसा मैट नहीं है तो आप क्या कीजिए, सूती कोई दुपट्टा है या साड़ी है या रुमाल है, किसी के भी ऊपर आप बना सकते हैं, लेकिन कपड़ा जो है वो सूती का होना चाहिए। बहुत ही अच्छे से ये बतासा सूखने के बाद निकल जाता है। तो देखिए फ्रेंड्स, झटपट से इतना बतासा हमारा बना है एक कटोरी चीनी में। अब इसे अच्छे से ठंडा होने देती हूँ। जब बतासा हमारा पूरे अच्छे से ठंडा हो जाएगा तो ये खुद ब खुद निकल जाएगा इस मैट से बाहर। देखिए कुछ, देखिए चीनी हमारा पूरा अच्छे से बतासा बन गया है, ज़रा सा भी चीनी बर्बाद नहीं गया है। और देखिए चम्मच में जो लगा है कैसे सूखा सूखा सा आपको लग रहा होगा, तो इसी तरीके से जम जाता है। तो देखिए फ्रेंड्स, अब इसे थोड़ा ठंडा होने देती हूँ। जब तक बतासा अच्छे से ठंडा नहीं होगा आप इसे निकालिएगा नहीं, नहीं तो ये टूट जाएगा। गरम गरम निकालिएगा तो ये टूट जाएगा। थोड़ा सा रख दीजिए पंखे के हवा में या ऐसे भी, ये तुरंत ही सूख के निकलने लगता है। तो चलिए फ्रेंड्स, अब कुछ देर हो चुका है, अब बतासे को निकालने का कोशिश करती हूँ। तो देखिए हमारा बतासा जो है बहुत अच्छे से निकल रहा है और जो गर्म है वो टूटने लगता है, तो आप ठंडा करके ही निकालेंगे। देखिए फ्रेंड्स कितना अच्छा से बस छू रही हूँ इस तरीके से और बतासा निकलते जा रहा है। आप देख पा रहे हैं, देखिए कोई टूट भी जा रहा है जो कि गरम गरम सा है। देखिए इस तरीके से आराम आराम से सारे बतासे को निकाल लें और ठंडा करके डब्बे में रख लें। और जब भी पूजा कर रहे हैं आपको भोग लगाने का मन करे तो आप मीठे बतासे का भोग लगा सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छा से हमारा बतासा बनके आया है। आपको ज़्यादा बनाना है तो फिर वापस से चीनी को इसी तरीके से पिघला लें और फिर इतना बतासा बना लें। एक बार इतना सारा मत बनाइए कि आप बनाते बनाते ही चाशनी आपका जम जाए। तो देखिए फ्रेंड्स, कुछ इस तरीके का हमारा पीला और उजला बतासा बनके तैयार हुआ। उम्मीद करती हूँ आपको ये बतासे वाली रेसिपी अच्छी लगी होगी और आप भी इसका ज़रूर बनाएंगे इस तरीके से प्रसाद। तो फ्रेंड्स, मिलती हूँ अगले वीडियो में फिर से एक नई रेसिपी के साथ। Thank you.